मुझे यानि अधक्ष बिहार विधान सभा को पत से अटाए जाने की सुचना दी गई है तक्निकी रूप से यह सही है माननिय सदस गन कुल उपस्थित सदसों के संख्या के मर्दान से यह परस्ताव सुकिर्थ हुआ यह सभा अपने संकल्प को प्रस्तावित करता हूं कि बर्तमान मानिय दक्ष बिहार विधान सभा को उनके पत से अटाने पर सभा की समती हो इस प्रस्ताव को सभा की यनमती दी जाती है आप सब किर्भिया बाहट जाहां कि मानिये नेता पॉइंट अफोडर रहे हैं कि जो सदन जिस दल के सदसे हैं मद्दान तक उनको अपने ही चीच पे बैठना होगा नहीं तो यह मान वे माना जाता है मद्दान जो है मान वे माना जाता है अभी आप एक ऐसे वक्त में महदे जब संविधान पर हमले हो रहे हैं महदे जब लोग तंत्र खत्रे में हैं तक कुछ हुआ जी तई इसलिए और बाकी जो हम इतना दिन मिहनत किये और हम सब को एक जुट कर रहे थे तो हम सारा मिहनत कर रहे तक कुछ हुआ और अंत में जो साती रहे कुछ दिनों के लिए वो गलत मूप से भटक गए थे फिर हमारे साथ आए अगर परिवार में सुआ का बिच्ड़ा हुआ वेक्ति आ जाता है साम को तो उसको परिवार का ही सदस्राइब अम माने मुक्त बंस्री जी को धन्यवाद देना चाहते है कि लगतार नौ बार उन्होंने शपत लेकर के इतिहास लचने काम के और नौ बार तो लिया ही मौदे लेकिन एक ही टर्म में तीन तीन बार लिया ऐसा अधुन नजारा हम लोगों ने नहीं देखा इनका ब्यान हमने देखा कि भाजपा जो है इनकी माँ भाजपा पाटी जो है माँ लेकिन हम तो कहना चाहते है आटे दीन आपी माँ हुए और इजिनल Dilip Rai of the JDU is still missing, he is the only one MLA among the 243 who is missing from the assembly but still now JDU and the NDA Alliance has got 130 seats including the vote of the speaker that is Maheshwar Adhari who is currently the deputy speaker by post but soon will be taking vote as the speaker because he has been nominated, he has been elected by the previous speaker when the no confidence motion was called now three MLA's of the RJD came with the NDA although this is not clearly at that they'll go in which party either BJP or the JDU but they have voted in favor of the NDA Alliance